क्या है सच और क्या है झूठ? रिव्यूज को देखें तो बच्चों को है प्लेसमेंट से परेशानी और कॉलेज दे रहा है हाईएस्ट पैकेज तैंतालीस लाख का। कॉलेज क्लेम करता है हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट गारंटी, उसके बावजूद क्यों है बच्चे प्लेसमेंट्स को लेके परेशान? क्यों कॉलेज अपनी हाई फीस की वैल्यू नहीं दे पा रहा है? रिव्यूज को सच माने या कॉलेज की कही हुई बातों को? हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. मैं सिमरन कॉलेजेस अठारह की तरफ से लेके आई हूँ honest review वीडियो आपके लिए J S S Academy of Technical Education Bangalore. पहले के वीडियो में हमने बात की थी जेएसएस एकेडमी नोएडा की। आज हम इनके बैंगलोर के कैंपस के बारे में जानकारी लेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं J S S Academy of Technical Education Bangalore के बारे में और जानेंगे इस कॉलेज की पूरी इनसाइड स्टोरीज, यहाँ का infrastructure, location, courses, eligibility, fees, scholarship और एडमिशन प्रोसीजर की। तो सबसे पहले नजर डालते हैं कॉलेज कैंपस टूर पे। जेएसएस कॉलेज लोकेटेड है doctor Vishnuvardhan road, Uttarahalli, Kengeri main road, Bengaluru, Karnataka में और नियरेस्ट रेलवे स्टेशन केंगड़ी है और साथ में कॉलेज की ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज भी अवेलेबल हैं, यानी कि आने जाने में बच्चों को दिक्कत नहीं होती। कॉलेज के बैकग्राउंड की अगर हम बात करें तो ये कॉलेज एस्टैब्लिश हुआ था नाइनटीन नाइंटी सेवन में। कॉलेज के अप्रूवल्स की बात करें तो ये कॉलेज एफिलिएटेड है वीटीयू यूनिवर्सिटी से कर्नाटक, जो कि रिकॉग्नाइज्ड है बाय गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका। साथ ही साथ कॉलेज ए आई सी टी ई से भी अप्रूव्ड है और नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रेडिटेशन से भी कॉलेज अप्रूव्ड है। जेएसएस बैंगलोर भी एन I R F की तीन सौ में से दो सौ इक्यावन की रैंक पे आता है और साथ ही जेएसएस को ए प्लस ग्रेड भी मिला हुआ है नैक का।
यहाँ के कोर्सेज की अगर हम बात करें तो इंजीनियरिंग में बीटेक, एमटेक जैसे कोर्सेज ये कॉलेज आपको प्रोवाइड करता है। साथ ही रिसर्च प्रोग्राम्स भी, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। यहाँ की फीस डिटेल की अगर हम बात करें तो वो पूरा इंफॉर्मेशन आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, जिसकी पूरी जानकारी के लिए आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। कॉलेज साथ ही साथ आपको हॉस्टल फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करता है। जैसे अगर मैं बॉयज हॉस्टल की बात करूं तो सिंगल बेड का फीस लगभग एक लाख दस हजार पड़ता है सालाना। वहीं गर्ल्स हॉस्टल की fees one lakh forty two thousand है पर ईयर। यहाँ की एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो ten plus two P C M में होनी ही चाहिए। साथ ही मेन सब्जेक्ट में आपको ओवरऑल पैंतालीस परसेंट एग्रीगेट होगा तभी आपका एडमिशन हो पाएगा। J S S Academy of Technical Education is having all the desired facilities. College में फैसिलिटीज की अगर हम बात करें तो एयर कंडीशन लाइब्रेरी है, seminar halls, reference section, discussion room, gym, cafeteria, transport, indoor outdoor sports, grounds, hostel facilities, labs, wifi, medical, ये सारी फैसिलिटीज कॉलेज आपको प्रोवाइड करता है, जिसका पूरा डिटेल डॉक्यूमेंट लेने के लिए आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। यहाँ के कैंपस लाइफ की अगर हम बात करें तो वो बहुत ही बढ़िया है। बच्चों को इंडस्ट्री विजिट्स मिलती हैं, कॉलेज में बच्चों के लिए फेस्ट होते हैं, नाइट कल्चर इवेंट्स हैं, स्पोर्ट्स डे, एनुअल फंक्शंस और सेलिब्रिटीज का भी आना जाना रहता है। तो कैंपस लाइफ काफी कूल है। जेएसएस कॉलेज की प्लेसमेंट की अगर हम बात करें तो कॉलेज के पास अस्सी प्लस कंपनी से टाई अप है, जिस वजह से करीब सात सौ पचास प्लस जॉब ऑफर्स मिलते हैं। जेएसएस का हाईएस्ट पैकेज तैंतालीस पॉइंट एक सात एल पी ए का है, जो कॉलेज क्लेम करता है। Placement ratio hundred out of hundred है, which is practically not possible, but बच्चों की माने तो प्लेसमेंट हर बच्चे को नहीं मिल पाती है। कंपनीज एंड स्टूडेंट्स प्लेसमेंट आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों, कॉलेज स्कॉलरशिप भी बहुत पैरामीटर्स पे ऑफर करता है, जिसका पूरा डिटेल आप स्क्रीन पर देख सकते हैं या हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके भी ले सकते हैं। सो वीडियो कंक्लूड करने से पहले कॉलेज के फायदे और नुकसान देख लेते हैं। कॉलेज का इंफ्रा काफी अच्छा है विद गुड ग्राउंड, फीस काफी अफोर्डेबल है, आपके बजट में रहेगी, कैंपस लाइफ काफी अच्छी है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज लोकल बच्चों के लिए अवेलेबल है और प्लेसमेंट एवरेज है।
अगर आप J S S Academy of Technical Education Bangalore में एडमिशन लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पे जाके फॉर्म फिल कर दीजिए अभी के अभी। या आपको कुछ पूछना हो तो आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब अब तक नहीं किया है तो बेल आइकन को जाके अभी प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching.